Hello friends, welcome to our channel. मेरा नाम है SurajBhaker. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो कुछ आप लोगों के बार बार सेम कमेंट आते हैं ना, उसके बारे में, ताकि आप लोगों को है ना वो आंसर मिल सकें जिसके लिए आप मेरी वीडियोस देखा करते हो। एक्चुअली सारी वीडियोस बन चुकी हैं, बहुत सारे कमेंट करते हैं कि भाई तुम एक ही टॉपिक के ऊपर बहुत सारी वीडियो बनाते हो या एक ही टॉपिक के ऊपर बार बार बताते हो। उसका एक रीज़न ये है मेरे भाई कि जब भी कोई नया बंदा देखने आता है ना मेरी वीडियो को, तो उसको एक वीडियो में बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं जिसको बार-बार एक-एक चीज़ ढूंढने के लिए अलग-अलग वीडियो सर्च करने की ज़रूरत नहीं होती। हाँ, एक पर्टिकुलर टॉपिक होता है जैसे कि रेसलिंग में हाइट की क्या वैल्यू है, उसके ऊपर वीडियो बनी हुई है, लेकिन इस वीडियो में भी मैं उसके बारे में हल्की फुल्की बातें बता देता हूँ। उससे क्या होता है ना कि आपको एक थोड़ा सा आइडिया मिल सकता है। उसके बाद में अगर आप चाहते हो पूरी नॉलेज लेना तो वो वीडियो जाके देख लेना, और अगर चाहते हो कि नहीं मुझे इतना ही पता करना था कि भाई रेसलिंग में हाइट कितनी होनी चाहिए, तो उसका आंसर आपको मिल जाता है नॉर्मल किसी भी वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। आज की वीडियो में जो आपने सवाल पूछे उसके बारे में मैं जवाब दूंगा। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यहाँ पे हम बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर बात करते रहते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बहुत बार आप लोगों में से पहला सवाल सबसे ज़्यादा आता है, वो है भाई पैसे से रिलेटेड। देखिए जो हाई लेवल होता है ना, मतलब कि मैं तीन कैटेगरी में बांटता हूँ। एक तो लो लेवल जो बिल्कुल गरीब है, एक मिडिल लेवल जिनके पास पैसा ठीक है अच्छे खासे नहीं है लेकिन ठीक है अपना काम बहुत अच्छे से चला रहे हैं, आप जैसे हम जैसे लोग। और गरीब में वो आते हैं जिनके पास में भाई सिर्फ खाने तक के पैसे होते हैं, इससे ज़्यादा वो नहीं सोच पाते। और जो हाई लेवल के हैं उनके पास पैसे ही पैसे होते हैं। तो इसके बीच में हम कहीं अपने आप को जहाँ स्टैंड करते हैं वहाँ पे देख लेना। लो लेवल वाला नहीं सोच सकता। बहुत सारे भाई कमेंट करते हैं कि भाई मेरे पास पैसे नहीं है, अब एक बात बताओ आप मुझे कि मैं रेसलिंग करूं या नहीं करूं। तो यार मैं तुम लोगों को सिंपल सी एक चीज़ बताऊंगा, यार तुम लोगों की मान लो एक दुकान है, मैं सिंपल से लॉजिक से बात करता हूँ, सिंपल से एक एग्जाम्पल से बात करेंगे। मान लो तुम्हारे पास एक दुकान है, तुम्हारे पास में बहुत सारे गरीब आते हैं, तुम एक को फ्री में दे दोगे, दो को दे दोगे, तीन को दे दोगे, क्या सबको फ्री में दोगे? एक छोटी सी चीज़, एक बिस्किट का पैकेट भी आप तीन या चार लोगों से ज़्यादा को फ्री में नहीं दे सकते, क्योंकि अगर उनको दोगे तो आपका काम नहीं चलेगा। तो सिंपल चीज़ यही होती है कि भाई आपके पास पैसे हैं या नहीं है, कंपनी को कोई लेना देना नहीं होता। हाँ, अगर आप में कुछ ऐसी चीज़ है जैसे कि आपकी हाइट सेवन फीट से ज़्यादा हो गई, या आप में कुछ ऐसा यूनिक है ना जो औरों से आपको अलग करता है, तो आपका चांस है कि आप बिना पैसे भी किसी ना किसी अकेडमी में जाके रेसलिंग सीख सकते हो। जिससे क्या होता है ना, उसमें भी रेसलिंग कंपनी का फ़ायदा होता है, क्योंकि उसको देख के दूसरे बच्चों को ये लगता है कि यार यहाँ बड़े अच्छे अच्छे रेसलर हैं, यहाँ से बहुत सारे सेलेक्ट भी होते हैं, तो मैं उस अकेडमी में जाऊँगा। तो अगर आपके पास में पैसे नहीं है और ये सोच रहे हो कि भाई मेरे पास में इतने ही पैसे हैं, मैं थोड़े दिन जा सकता हूँ, तो मत जाना भाई, क्योंकि इस लाइन में पैसा बहुत चाहिए होता है।
फीस चाहिए होती है, रहने के चाहिए होते हैं, खाने के चाहिए होते हैं, बहुत सारी अलग अलग चीज़ें चाहिए होती है, सप्लीमेंट की ज़रूरत पड़ती है, बहुत सारी चीज़ें होती है मेरे भाई। आप किसी भी रेसलर की वीडियो देखो, उसके बारे में समझो, उसके बारे में सब चीज़ें जानो, तब आपको समझ में आएगा कि एक चीज़ के पीछे लोगों को कितना कितना खर्चा करना पड़ता है। वो तब तक होता है ना जब तक नाम नहीं होता। अब ये समझ लो कि एक नॉर्मल सा बंदा है, मैं नॉर्मल सा बंदा हूँ, तो भाई मैंने सोच लिया कि मुझे रेसलिंग सीखनी है, जेब में पैसे हैं ही नहीं, तो भाई मैं दो महीने तीन महीने सीख लूँगा। फिर जब जेब ही यही बोलेगी कि भाई नहीं तेरे बस की बात नहीं है, तो तुम कर कैसे पाओगे, खाना छोड़ नहीं सकते, फीस अकेडमी नहीं छोड़ेगी, तो तुम क्या करोगे। तो अगर आपके पास में पैसे कम है तो दो ऑप्शन है, या तो भाई स्पॉन्सर ढूंढ लो कोई, या फिर भाई आ, कर्जा ले लो। अगर कर्जा लेके करोगे तो वो कर्जा कभी नहीं उतरेगा, ये साइन करवा के ले लो चाहे मुझसे बात, तो कर्जे वाला तो कैंसिल हो गया कि भाई हम इंटरेस्ट पे पैसे नहीं उठाएंगे। बहुत सारे फ़ोन करके बताते हैं कि भाई हम ऐसे ऐसे पैसे लेते हैं। किसी भी चीज़ के लिए अगर तुम इंटरेस्ट से ब्याज से पैसे उठा के किसी को देते हो तो सबसे बड़ी गलती करते हो, तो ये गलती मत करना। दूसरी चीज़ है स्पॉन्सर वाली, वो हर किसी को नहीं मिलता। उसमें भी वही चीज़ होती है कि जो आपको स्पॉन्सर कर रहा है ना उसको आप में बेनिफिट दिखना चाहिए। अगर उसको आप में बेनिफिट दिखेगा ना तो वो सब कुछ कर देगा आपके लिए। लेकिन अगर उसको ये लगेगा कि नहीं यार एक सिंगल हड्डी बंदा चला गया कि मुझे स्पॉन्सर कर दो, कोई नहीं करता मेरे भाई, चाहे कुछ भी हो जाए नहीं करते स्पॉन्सर, क्योंकि उसमें उनका कोई बेनिफिट नहीं होता। बेनिफिट होगा तभी स्पॉन्सर करते हैं लोग, ठीक है। ये आपका पहले सवाल का जवाब है। अगर आपके पास में पैसे कम हैं तो मेरे भाई कुछ और चीज़ देख लो इस लाइन में, प्लीज़ मत जाना। सेकंड क्वेश्चन पे आ जाते हैं कि भाई बिना एक्सपीरियंस के wwe में जा सकते हैं क्या? यार बिना टेंथ के ट्वेल्थ कर सकते हैं क्या? बिना टेंथ के हम ग्रेजुएशन कर सकते हैं क्या? कुछ अलग सी चीज़ें हैं ना। तो सेम यही चीज़ होती है यार, हर किसी चीज़ का एक सिस्टम होता है। आपको पहले रेसलिंग स्कूल ज्वाइन करना पड़ेगा, आपको टेक्निक्स सीखनी पड़ेंगी। बिना एक्सपीरियंस के क्यों भाई wwe वाले क्या लगते हो तुम, उनके बुआ के बेटे हो, मामा के बेटे हो, क्या हो यार, ये चीज़ समझो। तो अगर आप चाहते हो जाना wwe में, आपको लगता है कि आप कर सकते हो, तो सबसे पहले आप यहाँ पे कोई रेसलिंग स्कूल ज्वाइन करो। बहुत सारे पूछते हैं भाई अमेरिका जाके सीखे तो क्या चार्ज लगेगा? अरे मेरे भाई इंडिया वाले लोगों को फीस महंगी लग रही है, तो अमेरिका और जो बाहर वाले कंट्रीज़ हैं उनके बारे में हम क्या बात करें। तो बिना एक्सपीरियंस wwe में जा सकते हैं, नहीं जा सकते, सिंपल सा एक आंसर। अगला है भाई कभी खेती करते हो, कभी सेल्फी लेते हो, कभी वीडियो नहीं आ रही, तो कुछ रीजंस हैं उनके पीछे। हर्ष ने ये क्वेश्चन पूछा था कि भाई आ, कुछ रीजंस थे इसके पीछे जिसके वजह से वीडियोज़ नहीं आ रही थी। हाँ मैं अब ट्राई करूँगा कि हर हफ्ते आपको तीन या चार वीडियो तो मैं कम से कम आप लोगों को दूं, ताकि आपका और हमारा कनेक्शन बना रहे। तो चलिए नेक्स्ट है बार बार कमेंट करते हैं भाई मेरे नंबर के बारे में कि भाई आपका नंबर, आपका नंबर, आपका नंबर। तो भाई मेरा नंबर हर वीडियो में आपको दिखाई देता है, तो कम से कम यार कोई वीडियो देख रहा है तो कम से कम ऊपर है ना कुछ लिखा हुआ हो तो पढ़ भी लिया करो, क्योंकि हर वीडियो के अंदर आपको मेरा नंबर ऊपर मेंशन हुआ मिलता है। और बार बार मैं यही चीज़ बोलता हूँ कि भाई अगर ज्वाइन करना चाहते हो ना तो मुझसे डिस्कस करो, वरना सिर्फ आपको डिटेल्स चाहिए तो मैं हर किसी को ऐसे इंडिविजुअल डिटेल नहीं दे सकता, क्योंकि दिन में बहुत सारे ऐसे फ़ोन आते हैं। चलिए नेक्स्ट है ज्वाइन बटन से रिलेटेड। ज्वाइन बटन से रिलेटेड आप लोगों को जैसे ही मैंने बताया ज्वाइन बटन से रिलेटेड अपने लास्ट वीडियो में, तो आप लोगों को लगा कि सबको पे करने पड़ेंगे। वो आप लोगों को थोड़ा सा मेरे बताने में गलती हुई होगी या आपके समझने में थोड़ी सी, मतलब हम कनेक्ट अच्छे से नहीं हो पाए। उसमें क्या था, मैंने आपको साफ सिंपल शब्दों में कहा था कि भाई अगर आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो, का मीनिंग क्या है कि अगर उसमें तीन प्लान है, तीनों प्लानों में आपको कुछ फैसिलिटीज़ मिलेंगी, मतलब कि आप मुझसे बात कर सकते हो, वीडियो कॉल कर सकते हो, या आ, एक में आप मुझसे सिर्फ आप लोगों के लिए जो उस प्लान को लेते हैं उसके लिए मैं स्पेशल वीडियो कॉल कर सकता हूँ, आपके हर एक क्वेश्चन का जवाब दे सकता हूँ, आपको कोई हेल्प चाहिए वो दे सकता हूँ। ऐसी अलग अलग चीज़ें हैं, ये कंपलसरी नहीं है कि ये सोचो हर किसी को देने पड़ेंगे। आपका मन करता है तो लो, आपका मन करता है तो मत लो, लेकिन हाँ जो उसमें जो जो बेनिफिट मिलेंगे वो आपको वैसे नहीं मिलेंगे। तो ये सिंपल सी चीज़ है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और कौन से प्लान है, क्या क्या आपको फैसिलिटी मिलेंगी, नेक्स्ट वीडियो देख लेना, आप लोगों के लिए बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे देखने को मिलेंगी। अगला है सबसे बड़ा क्वेश्चन, सबसे बड़ा एक तो पूछते हैं भाई रेसलिंग में हाइट की क्या वैल्यू है, दूसरा एज के से रिलेटेड पूछते हैं, और तीसरा क्वेश्चन आता है कि भाई मेरे वज़न से रिलेटेड पूछते हैं। तो मैं सिंपल से एग्जांपल दूंगा ताकि तुम लोगों को समझ में आ जाए। रोमन रेंस को देखो, उसके बाद में तुम खली को देखो, उसके बाद में रे मिस्टीरियो को देखो, तीनों का बॉडी टाइप अलग है, हाइट तीनों की अलग अलग है, सबका एक अलग अलग डिपार्टमेंट बना हुआ है, सिंपल सा कि एक डिपार्टमेंट उनका, एक उनका, एक उनका, लेकिन तीनों आपस में भी फाइट करते हैं। तो भाई एज का मतलब ये है कि अगर आप स्टार्टिंग एज पूछ रहे हो ना तो 15-16 साल के बाद में आप कभी भी स्टार्ट कर सकते हो। और ये सोचते हो कि भाई किस एज तक हमको करनी चाहिए, तो भाई अगर तुम 25, 26, 27 साल के हो तब भी तुम स्टार्ट कर सकते हो। लेकिन आ, उसमें थोड़ा सा ये होता है कि भाई आगे तुम्हें फ्यूचर थोड़ा सा कम दिखाई देने लगता है। हाँ 16, 17, 15 इस एज में अगर करते हो ना, तुम्हारे पास में टाइम बहुत ज़्यादा होता है और तुम पे इतना बर्डन भी नहीं होता घर वालों की तरफ से। लेकिन 20 25 के आसपास में आने के बाद में जॉब की टेंशन, घर वालों की टेंशन, दो साल के बाद में शादी की टेंशन, तो भाई ऐसे बातें बहुत सारी घूमती रहती हैं। तो एज से कोई रिलेटेड नहीं है, आप किसी भी एज वाले हो आप आराम से जाके कर सकते हो। एज की हाइट की भी मैंने बता दी, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप पाँच फीट के हो, आप साढ़े चार फीट के हो। अगर आपने सबसे छोटा रेसलर भी देखा होगा ना, बोने बोने टाइप के भी आते हैं, तो ऐसा कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कम हाइट वाले हो ज़्यादा हाइट वाले हो, सब अच्छे से चलेगा। वेट का क्या है भाई, वेट में आपने रिकिशी को देखा होगा, बिग शो को देखा होगा, और वहीं पे अगर मैं इनसे रिलेटेड कंपेयर करूं तो ऐसे बहुत सारे पतले पतले रेसलर्स भी हैं जिनको देख के आपको लगता होगा यार ये भी रेसलर है। तो वो सारी चीज़ें हैं। वेट का भी कोई लेना देना नहीं है, आप चाहो तो अच्छे से आप मेहनत कर सकते हो, अच्छे से आप अपना काम कर सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो चलिए दोस्तों, ये कुछ क्वेश्चंस थे और इसके बाद में नेक्स्ट वीडियो में और सारे क्वेश्चंस को हम लेके चलूँगा मैं, ताकि आप लोगों को जल्दी से सब चीज़ें समझ में आ जाएँ। और अगली वीडियो में मैं जल्दी से गिव अवे भी लेके आऊँगा, ताकि जो आर डब्ल्यू की टी शर्ट्स हैं जो अभी तक आपको नहीं मिल पाई, जो बहुत दिन से डब्बे के अंदर पड़ी हुई हैं, तो वो मैं आप लोगों तक पहुँचा सकूँ। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और वो चाहिए आपको टी शर्ट, उसके लिए क्या करना पड़ेगा नेक्स्ट वाली वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video, और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना यार। चलो बाय बाय।